Hello, welcome to Speed Mathematics. आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि बहुत बेहतर होंगे। आज देखिए, आज कल ही रिजल्ट आया शाम को और मुझे बेहद खुशी हो रही है कि बहुत बच्चों का रिजल्ट हुआ होगा। सभी को सीपीओ का रिजल्ट आया है, सीपीओ 2019 का SSC का रिजल्ट आया है। उम्मीद करता हूं कि बहुत बच्चे इसमें अपना रिजल्ट बहुत बच्चों का हुआ होगा। मेरे पास भी बहुत बच्चों का हुआ है। सभी को शुभकामनाएं। और आ, मुझे जो ऑफिशियली इन्फॉर्म कर पाए हैं ऑफिस को, उनमें से मैं दो बच्चों को अभी हैं जो सब लोग पहचानते होंगे। हमारा शहर जो है वो बहुत छोटा है, उसमें से सब लोग जानते हैं कि आसपास के ही किसी बच्चे का हुआ है। तो मेरे इंस्टीट्यूशन से दो बच्चे अभी जिनको मुझे पता लगा है कि इनका रिजल्ट हुआ है, उनमें से हैं एक मोना कुमारी, इनका रिजल्ट तय था। मैं क्लास में मेरे बच्चे जो लोग क्लास ऑफलाइन करते होंगे उन्हें विश्वास होगा, उम्मीद होगा कि मैं कई बार बोल चुका हूँ कि ये मोना का रिजल्ट होना चाहिए। देखिए आज रिजल्ट है। और शंकर ये पहले टेक्नीशियन ज्वाइन किए हुए थे और अभी फिर से दरोगा बने, आ, सेंट्रल दरोगा जो SSC सीपीओ 2019 वाला था उसका रिजल्ट है। मैं पूरा विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप सचमुच कंटिन्यूटी के साथ काम कर रहे होंगे तो रिजल्ट होना तय है। मैटर नहीं करता कि आप कहां से तैयारी कर रहे हैं, जगह क्या है, कौन से जगह से तैयारी कर रहे हैं, जगह मैटर नहीं करता। मैं अक्सर बोलता हूं कि आपका मैटर करता है वो जज्बा मैटर करता है। आप कितने बेहतर ढंग से आप, आप देख ही रहे होंगे क्लास में पूरा पोस्टर लगा हुआ है चारों तरफ, जिसमें कि सभी आसपास के, आपके गांव के आसपास के, आपके आ, लोकल जो मार्केट है उसके आसपास के बच्चे दिखते हैं आप मेरे इंस्टीट्यूशन में। आ, Gaya जैसे शहरों में अगर रिजल्ट आ, दिखता है तो कहीं ना कहीं Gaya के बच्चे आसपास के ही होते हैं। अरे वो सरघाटी, इमामगंज, डुमरिया आसपास के बच्चों का ही सिलेक्शन है। और मैं उनको दिखाता हूँ कि देखो ये ग्रामीण क्षेत्रों से आकर नहीं जा सके दिल्ली, नहीं जा सके Patna, लेकिन Gaya भी उनके लिए बेहतर साबित हुआ है। जिस तरह से एक्साइज और कस्टम बने पिछले बार चला रिजल्ट में, इस बार भी देखो उनका शायद फाइनल होने वाला है फरवरी तक। मेरा पूरा विश्वास है कि इस बार भी परचम स्पीड मैथमेटिक्स का बेहतर रहेगा और सब लोग बेहतर करेंगे। दो अभी दो एग्जाम्पल हैं आपके सामने, और भी जिन बच्चों का जैसे जैसे आता है कि मेरा भी दरोगा हुआ, चूँकि देखो पोस्टर जब आ, होता है तो बहुत बच्चे आ, ऑफिस को सूचित करने में देर हो जाता है या फिर उनका रोल नंबर नहीं मिल, मिल पाया, तमाम चीज़ें हैं जिसके कारण मैं और सबों को नहीं दिखा पा रहा हूँ। लेकिन हाँ, ये दोनों अभी कांटेक्ट जैसे ही रिजल्ट हुआ शाम को ही कांटेक्ट किए लोग। मुझे पूरा भरोसा है कि इनको रिजल्ट हुआ है, आप सब भी इसी तरह से लगे हुए होंगे बेहतर वेरी बहुत तन्मयता के साथ, बहुत शिद्दत के साथ लगे हुए होंगे कि आप भी इस तरह से रिजल्ट दें और आपका भी घर परिवार बेहतर हो। आज इनके सपने पूरे हैं। काफ़ी मोना से शाम को बात हुई तो ये बता रही थी कि का, गार्जियन काफ़ी खुश थे। और गार्जियन सबसे बड़ी बात कि सफलता बच्चों का मैटर करता है हर घर के लिए, लेकिन सबसे ज़रूरी बात मुझे लगता है कि अगर उस पल में किसी शिक्षक को याद किया जाता है, इनके गार्जियन बोल रहे थे कि इससे पहले सर को कॉल कर लो, और बड़े खुशी का माहौल था घर में। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबका मेहनत भी रंग लाए और आपके घर में भी खुशी हो और बेहतर ढंग से आप कर पा रहे हो। आइए आइए कंटिन्यू करता हूँ। जैसे एनटीपीसी के बच्चे जिनका सीबीटी सीबीटी वन हुआ है और टू के लिए लगे हुए हों, या फिर जिनको उम्मीद बढ़ा है कि मेरा भी हो जाएगा, उन सभी छात्रों या Group D में तैयारी करना है बच्चों को ADVANCE MATHS का सेक्शन खत्म करके रखना है। और उसमें हम पिछले क्लास में कुछ वीडियो में पिछले दो तीन वीडियो में बेसिक से लेकर कुछ कुछ बातें किए हैं। अभी केवल इंट्रोडक्शन टाइप से चल रहा है, हालाँकि मैं इंट्रोडक्शन में ही सारा सिलेबस तकरीबन खत्म करता हूँ। फिर हम करेंगे प्रैक्टिस, जिसमें कि आपको स्पष्ट होगा कि जो बताया जा रहा था वो कितना इंपॉर्टेंट था, कहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं, किस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं, कौन कौन से ईयर में पूछा हुआ है, कब कब पूछा हुआ है, डेट वाइज आपको क्लियर करेंगे सब कुछ, ठीक है। और आपको ये बात ध्यान देना होगा कि जितने बच्चे Group D का या एनटीपीसी का तैयारी करते हैं वो ये ना समझें कि ये Railway का बोर्ड है तो SSC जैसा क्वेश्चन नहीं पूछेगा। एकदम अगर टीसीएस एग्जाम लेगी एनटीपीसी का तो ये तय बात है कि जिस तरह का सीएचएसएल क्वेश्चन पूछा है उसी तरह का पूछेगा। बढ़ते हैं, देखो पिछले क्लास में हमने डिस्कस किया था, अभी हम लोग आ, काम करते हैं। और जितने सारे वीडियो आपको डाले जाएँगे वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उसका, ताकि उस वीडियो तक आप इजीली पहुँच पाते हैं। और क्वेश्चन भी करवाए जाएँगे वो सबको भी डाला जाएगा, ठीक है। आइए हम लोग करते हैं पिछले क्लास का कुछ चीज़ें। एक आज भी और जानेंगे कि इससे बहुत बार सवाल पूछा है। हालाँकि पिछले क्लास में हमने डिस्कस किया कि ए माइन ए माइनस टू का होल स्क्वायर है और बी माइनस थ्री का होल स्क्वायर है और बराबर इतना जीरो दिया हुआ है, तो यहाँ पर होता है ए बराबर टू और बी बराबर थ्री, पिछले क्लास में बताए थे हम, ठीक है। अब समझना यह है कि इसको सवाल को दर्द हमेशा से बदलते रहता है। जैसे कि इसको क्या करेगा कि तोड़ देगा, इसको तोड़ेंगे, ये इसको सिंप्लीफाई करके देगा। जैसे इसको सिंप्लीफाई करेगा तो क्या मिलेगा पता है आपको? इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो मिलेगा A square minus four A और प्लस फोर, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो मिलेगा B square minus six B और प्लस नाइन बराबर जीरो, ऐसा मिलेगा। और इसको क्या करता है एग्जाम में क्वेश्चन बदल कर क्या करता है, इसको बस आपको ए स्क्वायर और बी स्क्वायर को साथ में कर देता है और साथ में डालने के बाद लिखता है ऐसे कि A square plus B square और minus four A minus six B और थर्टीन यहाँ पे और बराबर में जीरो। अब देखो हुआ क्या था, यही अगर ऐसे रहता तो ए बराबर टू और बी बराबर थ्री ले लेते आप, लेकिन इसी को तोड़ के लिखता है और तोड़ को लिखता तो ऐसे नहीं है, इसको थोड़ा सा एडजस्ट करता है। क्या किया, फोर ए और फोर बी को साथ ही रख, साथ में रख दिया। अब यहां से पूछता है कि भाई बताइए कि ए का मान क्या होगा और बी का मान क्या होगा, अलग अलग मान क्या होगा, सो ठीक है, ये पूछता है। अब आपको सोचना है कि ये फोर ए क्यों हुआ था। ये फोर ए, फोर ए इसलिए हुआ था क्योंकि इसमें था टू फॉर्मूला, ठीक है, टू फॉर्मूले के साथ था इसमें, और ए ए चूंकि ए वेरिएबल रहा होगा और उसके बाद क्या बचा है, ये टू बचा है। तो कहने का हालाँकि माइनस भी है तो आपको समझना होगा कि इस तरफ रहेगा तो माइनस में इसलिए क्योंकि यह माइनस में होगा, तो माइनस को इग्नोर कीजिए और देखिएगा ए के साथ कौन है, टू, तो जो ए के साथ होगा वही ए का वैल्यू होगा, ठीक है। अब आप नहीं समझे होंगे, एक बात समझिए, अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आता तो सबसे पहले तो ऐसे दिया हुआ रहेगा, इसको एक स्टेप और लीजिए और केवल क्या कीजिए कि सभी ए स्क्वायर बी स्क्वायर या सी स्क्वायर ऐसे टर्म रहेंगे, उसको एक तरफ रखिए, बाकी को उस तरफ लेते चले जाइए और ले जाइएगा तो मिलेगा four A plus six B minus thirty. अब तेरह से कोई लेने देना आपका नहीं है, चूंकि नौ और चार ये कांस्टेंट नंबर अलग हो गया। हमको ए और बी का वैल्यू फाइंड करना है तो सबसे पहले इसी को देखना है। इसमें देखिए कि ए का स्क्वायर है तो ए, ए का स्क्वायर दिया हुआ है, तो यहाँ ए को साथ में रखिए और टू अलग निकालिए और जो बचेगा इसके साथ पहले टू निकालिए। आप एक बात ध्यान दीजिए, कभी कंफ्यूजन होता है तो सबसे पहले इसमें टू निकालिए। क्यों टू निकालिए? क्योंकि आप फॉर्मूला जब लिखोगे तो यहाँ लिखोगे two into A into B, और ये टू और ए तो ठीक है, लेकिन जो बाकी बच रहा था वही उसका था क्या, वैल्यू ए का। इसीलिए आप ये अगर समझते हो तो पहले टू फॉर्मूला वाला जो हो रहा था उसको निकाल दीजिए, तो मिलेगा क्या, टू ए और प्लस थ्री बी। और अब आप देख रहे होंगे कि जो ए के साथ है वो ए का वैल्यू और जो बी के साथ है वो बी का वैल्यू। कभी भी ऐसा होता है तो ऐसे ही करें, कभी भी होगा कुछ भी दिया हुआ है ए स्क्वायर बी स्क्वायर ऐसे टर्म वाले, तो जो ए के साथ टू निकालने के बाद जो ए के साथ है वो ए का वैल्यू और बी के साथ है वो बी का वैल्यू। अब सवाल है कि सर ए के साथ वाला ए का वैल्यू क्यों हुआ? क्योंकि यहां पर ए स्क्वायर है और ये क्या है, बी स्क्वायर। कहीं ना कहीं एक कोई टर्म होगा ए जिसका स्क्वायर करने पर ऐसे आया होगा और टू ए बी टूटा होगा, तो ऐसे लिख रहे हैं। अगर मान लीजिए कि यहां पर है सर, अगर ऐसे दिया हुआ हो A square plus B square plus C square और बराबर में, अ, यहां पर two A plus six B plus four C है, six B, a, plus four C है और माइनस फोर्टीन दे रखा है, ऐसा दे रहे, दे, दे दिया है। आपको सबसे पहले क्या करना है, टू कॉमन निकाल लेना है इसमें से। क्लियर है बात? टू कॉमन निकालिएगा। क्यों टू कॉमन निकालेंगे? क्योंकि टू ए बी फॉर्मूला होता है। टू कॉमन निकालिए, जैसी ही जो मिलेगा प्लस थ्री बी और plus two C minus fourteen, जैसे ही आपको आया बी के साथ, यहां पर एकदम ही आसानी से समझिए, जो ए के साथ है वही ए का वैल्यू, जो बी के साथ है वही बी का वैल्यू। ए के साथ सर कोई है ये नहीं है ना, कैसे है, वन है। ए के साथ कुछ नहीं तो वन है, और बी के साथ कौन, थ्री, और सी के साथ टू, तो ये वैल्यू हो जाता है इस तरह से। अब, अब सवाल है कि सर टू क्यों निकाले, तो टू फॉर्मूला वाला के चलते निकाले। कभी भी ऐसा देता है तो आपको ध्यान देना है। और ये चौदह कहाँ से आया, तो तीन तीन नौ एक चार, अ, तीन का स्क्वायर और एक का स्क्वायर, तीन और एक, तीन तीन नौ और एक दस, और दो का स्क्वायर दस चार चौदह, ये बैलेंस करके दिया हुआ रहता है, इसके लिए टेंशन ना लें। तो ये था। दूसरा बात, अगर कभी भी ऐसा देता है कि A square plus B square plus C square बराबर ten A plus ten nine B, नहीं ten A plus six B plus four C और माइनस में थर्टी एट, थर्टी एट दिया हुआ है। अब आपसे पूछता है कि भाई बताइए ए बी सी का मान क्या, तो आप I hope कि अब तक समझ गए होंगे कि क्या करना है। टू पहले कॉमन निकालना है, टू निकालने के बाद जो ए के साथ बचा वही ए का वैल्यू, जो बी के साथ बचा वही बी का वैल्यू, और जो सी के साथ बचा वही सी का वैल्यू हो जाएगा। ये सभी को समझना है। ये थर्टी एट कहाँ गया सर? थर्टी वो एट वो एडजस्ट करके लिखा हुआ है, तो इसके लिए टेंशन ना लें आप। ए का वैल्यू क्या यहाँ पर आ जा रहा है, ए का वैल्यू पाँच और बी का वैल्यू तीन और सी का वैल्यू दो। ये आंसर हो गया इसका, ए बराबर पाँच, बी बराबर थ्री और सी बराबर टू। मैं क्या करूंगा बाबू, मैं आपको जितना सारा बी बराबर पाँच थ्री है और सी बराबर टू, जितने सारे क्वेश्चन इस पर लेटेस्ट पूछे हैं सारा बताने वाला हूं इस पर, ठीक है। तो मैं जितने लेटेस्ट क्वेश्चन इस पर होल स्क्वायर वाला पर होगा मैं बताऊंगा। अभी देखो क्या करने वाला है, करने लगा है ये, क्या करने लगा है पता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर दिया, ठीक है, और प्लस बी माइनस थ्री का होल स्क्वायर और बराबर कुछ बराबर जीरो दे दिया, और पूछता है आपसे कि ए और बी बराबर कितना, तो आप जानते हो ए बराबर तो बी हो जाएगा, क्योंकि यहां पर जीरो लेंगे आप। अरे अगर जीरो स्क्वायर वाला स्क्वायर वाला है तो इसको क्या ले लेते हैं पूरा को जीरो, और इसको भी जीरो। क्यों? क्योंकि बराबर बराबर बांटना है, किसको, जीरो को, राइट हैंड साइड वाला को। इसीलिए कल बताए थे कि जीरो जीरो ले लीजिएगा जब जीरो रहेगा तो। अब ऐसे केस में क्यों जीरो ले लेंगे, और पिछले क्लास में बहुत बार रिपीट करके बताया गया है। तो ए बराबर बी हो जाएगा, यहाँ पर बी बराबर कितना, बी बराबर माइ थ्री हो जाएगा। अब ऐसे दिया हुआ है, ऐसे दिया तब तो आप पहचान लिए, लेकिन ये करता है तिकड़म, क्या करेगा ये, इसको तोड़ के देगा, तोड़ के देगा तो मिलता है A square plus B square plus two A B minus two A B. क्या जी सही है? अरे ये माइनस टू ए बी होता है कि नहीं होता? हाँ ना, मन मन ही मन करते रहिए। A square B square minus two A B और प्लस बी स्क्वायर प्लस नौ और माइनस सिक्स बी बराबर जीरो, ऐसे ले सकते हैं आप। और इसको दे देगा ऐसे A square plus two B square, और लड़कन यही गड़बड़ हो जा रहा है, ट्रिक रट रहा है तो गड़बड़ होगा। आपको समझना है चीजों को कि हो क्या रहा था, इतना प्लस नाइन बराबर जीरो, और इससे भी बर्दाश्त नहीं हुआ तो दे देता है A square plus two B square बराबर six B plus two A B और माइनस नाइन। अब आपको इसके पहले वाला सवाल दिखाता हूं। सवाल का ये दो हज़ार सत्रह सोलह में ये सब सवाल पूछा करता था खूब, ठीक है। अब उसको बदल के दे दिया है ऐसा सवाल। लड़कन वहां पर क्या सीखा था, लड़कन तो यहां तक ट्रिक सीखा था कि इसको डायरेक्ट काट दो, इसको किधर गया ये क्वेश्चन, इसको डायरेक्ट ए वाला है तो ए से काट दो, फाइव बच गया, बी से बी काट दो, थ्री बच गया, सी से सी काट दो। और हम आपको उस समय भी बता रहे थे कि आपको जब भी समझना है तो एकदम ऑथेंटिक समझिए कि टू क्यों निकालते थे। टू इसलिए निकालते थे क्योंकि वो होल स्क्वायर हो पाता था, ठीक है। और आपको कहां से बताया गया था कि आपको बताया गया यहां से कि इसी को तोड़ा गया था, इसी को होल स्क्वायर करते तो हो जाता, ठीक है। अब अगर ऐसा सवाल दे देता है एग्जाम में और आपको परेशानी होने लगा तो क्या कीजिए, कुछ नहीं, आपको इसको लिख लीजिए बढ़िया से। मैं इधर लिख देता हूं कि अगर सवाल देता है कि A square plus two B बराबर six B plus two A B, six B, B square है ना, six B plus two A B minus नौ, ये दिया हुआ है और निकालना है हमको क्या, ए और बी का वैल्यू कुछ ऐसे दे देगा, ए और बी का वैल्यू निकालिए अलग अलग, ऐसा पूछ देगा, या फिर ए बी से रिलेटेड रिलेशन पूछ देगा कि three A plus five B निकालिए, ऐसा कुछ भी पूछ देगा। यानी कि बेसिकली वैल्यू ही ए और बी का पूछेगा, ठीक है, वैल्यू ही पूछेगा। अब देखिए वैल्यू पूछेगा तो कैसे करेंगे, सीधा सीधा ऐसे समझिए, जब भी ऐसा हो तो आपको समझना है कि यहां पर बी स्क्वायर है, यहां पर पूर्ण वर्ग रहता जैसे फोर रहता तो सोच सकते थे कुछ, लेकिन अगर बी स्क्वायर दिया है तो आपको एकदम ऑथेंटिक सोचना होगा। क्या सोचना होगा, सबको एक तरफ लाना होगा, ए स्क्वायर, और ये देखिए चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि हमारे साथ ये होल स्क्वायर बना देगा, उसको इधर लाइएगा तो माइनस टू ए बी हो जाएगा, और इसमें से एक बी ले लीजिए तो बी स्क्वायर हो गया, और फिर प्लस एक बी तो और बच ही जाएगा, और इसमें से लाइए इधर तो सिक्स बी होगा, और ये प्लस नाइन और बराबर कितना, जीरो। अब आपको दिख गया होगा कि वही वाला है, लेकिन सवाल ऐसे देगा एग्जाम में, ऐसे सोचना पड़ेगा कि वो कैसे इसको होल स्क्वायर में लिखें, और अगर ऐसा आप सोच पाते हैं तो फिर आपको इससे ज़्यादा लेवल अभी तक नहीं पूछेगा, आपको इससे ज़्यादा लेवल नहीं पूछ रहा है बाबू, ठीक है। तो ये गारंटेड है, इस लेवल तक का समझिए और काम हो जाएगा। हालांकि आपको जब यहाँ पर फोर रहता ना तो कैसे सोचना था मैं बताता हूँ, ठीक है, लेकिन आपको ये लेवल पूछ रहा है, बहुत पूछेगा नया तो यही लेवल पूछेगा, आपको समझ लेना है। इस तरह का मैं प्रैक्टिस करवा दूंगा, जो भी क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं उस, उस तरह का प्रैक्टिस आपको जरूर करवा दिया जाएगा, ठीक है। अब ये देखो ए बराबर कितना आ रहा है, ए बराबर बी और बी बराबर कितना, थ्री, यानी कि ए बराबर बी बराबर तीनों मिलकर कितना हुआ, थ्री हुआ। तो ये वैल्यू ऐसे निकलता है। आज के समय में ये सवाल काफी इस तरह से पूछ रहा है और इसका कोई ट्रिक नहीं, आपको समझ लेना है कि वो ऐसे एडजस्ट करना है। ये एक मिनट, इसमें मैं लगता है कि ये बी स्क्वायर, इसको देखिएगा तब ना बी स्क्वायर हुआ, इसका एक करके होल स्क्वायर ये वाला मिला और इसका होल स्क्वायर ये मिला। क्लियर है बात, मुझे लगता है कि समझ में आया। तो अब जो सवाल दे रहा है डायरेक्ट जो यहां पर आप कर लेते थे, क्या कर लेते थे आप यहाँ पर कि sir A square B square C square है, तो जो ए के साथ होगा ए का वैल्यू, बी के साथ होगा बी का वैल्यू, सी का साथ होगा सी का वैल्यू, थोड़ा सा ऐसे कर लेते थे। ये भी अभी भी पूछेगा, लेकिन अब थोड़ा पूछने लगा इस तरह का, तो फोकस करना है आपको इस तरह के क्वेश्चनों पर, ठीक है। और एक चीज समझिए कि अगर मान लीजिए सर यहाँ पर four A square plus nine B square दिया हुआ रहता, ठीक है, और इतना बराबर दिया हुआ रहता, यहां पर हो जाता एट ए या फिर फोर सिक्स ए और minus twelve B, twelve B या एट ट्वेल्व बी ने लेकर लीजिए आप तीन दूना सिक्स, हाँ ट्वेल्व बी ले सकते हैं, कोई बात नहीं, मैं रैंडमली वैल्यू ले रहा हूँ, रैंडमली वैल्यू ले रहा हूँ, तो ऐसा होगा, शायद ऐसा हो जाए कि क्या हो कि यहाँ पर कुछ कांस्टेंट टर्म कुछ अलग से रहेगा, ठीक है ना। आप ध्यान दीजिए टू बी का स्क्वायर है, थ्री बी का स्क्वायर है, और यहाँ कॉमन ले रहे होंगे टू तो थ्री ए थ्री बी बच आ, मिलेगा, यानी कि आपको यहाँ पर कुछ कांस्टेंट होगा, आप अपने से एडजस्ट कीजिएगा, मैं लिख दे रहा हूँ इसको। वैसे देखो इसको जब होल स्क्वायर कंप्लीट मिलेगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है टू ए का स्क्वायर और यहाँ पर लिखना है थ्री बी का स्क्वायर, और यहाँ टू कॉमन निकाल लेना है। टू कॉमन निकालने के बाद three A minus four B sorry six B और माइनस यहां पर कुछ कांस्टेंट रहा होगा, मैं कांस्टेंट अभी लिख देता हूं, इसको अभी लिखता हूं क्या रहेगा कांस्टेंट। लेकिन जब भी ऐसे रहे तो समझिएगा, यहां पर उल्टा लिख, लिखा गया है, यहां पर आ, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसमें बारह ए है और माइनस बारह था, यहां पर था कितना ट्वेल्व ए और सिक्स बी था, हाँ उल्टा लिखा गया था। तो यहां पर कॉमन लीजिएगा टू तो मिलेगा क्या सिक्स ए और minus three B, six A minus three B मिलेगा, और यहां पर कुछ कांस्टेंट आपका रहा होगा, ठीक है। मैं कांस्टेंट के टर्म पे यहां पर दो ले लेता हूं, तीन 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 नौ एक दस, टेन होना चाहिए कांस्टेंट, यहां पर टेन होना चाहिए कांस्टेंट। क्यों होगा टेन कांस्टेंट? कांस्टेंट पर आप ज्यादा फोकस ना कीजिएगा, क्योंकि कांस्टेंट एडजस्ट करके देगा, उससे कोई लेन देना आपका नहीं है। आपको बस इस बात का लेना देना है कि किसका होल स्क्वायर है, टू ए का स्क्वायर, और ये किसका, थ्री बी का स्क्वायर। आप कॉमन लीजिए टू, तो आपको ध्यान देना है कि टू ए का स्क्वायर है तो यहाँ टू ए, देखो यहाँ टू ए के साथ क्या होगा, टू ए के साथ क्या होगा भाई, तो टू ए के साथ यहाँ थ्री रहा होगा तब ना सिक्स हुआ होगा। यहां पर किसका स्क्वायर है, थ्री बी का स्क्वायर, तो थ्री बी के साथ क्या होगा, तो थ्री बी के साथ वन, और बस ऐसे ही लिखना है। टू निकालने के बाद जो टू ए के साथ है, यानी कि जिस, जिसका होल स्क्वायर था ना, उसके साथ देखना है किसका होल स्क्वायर था, टू ए का, तो टू ए के साथ कौन है, थ्री, तो टू ए बराबर लिखना है थ्री। और यहां पर किसका होल स्क्वायर था, थ्री बी के, थ्री बी के साथ कौन था? वन, तो यहाँ पर लिखना है थ्री बी बराबर वन और ये ए बराबर थ्री बटा टू और बी बराबर वन बटा थ्री। ये ऐसे आपको आंसर निकल जाएगा। लेकिन आप समझिए कि इतना आसानी से आपको क्या करना है, सबसे पहले टू कॉमन लेना है। लेकिन किसमें देखिए दो तरह के सवाल है बाबू, एक तो सवाल ये वाला हुआ, एक सवाल ये है जिसमें कि आपको स्पष्ट दिख रहा है कि इसमें होल स्क्वायर फोर नहीं है, यानी पूरा होल स्क्वायर नहीं लिख सकते, ऐसा नहीं इसको रूट टू और बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ऐसा नहीं लिखना है आपको। ये सवाल अलग है, इसमें देखिए टू ए भी यहाँ दिया हुआ है, लेकिन ये ठीक सवाल वैसा ही था, इसमें बस four nine four A square और नाइन बी स्क्वायर। तो आपको क्वेश्चन देख के पहचानना है कि सर फोर ए स्क्वायर दिया है तो टू ए का होल स्क्वायर हो सकता है, थ्री बी का होल स्क्वायर हो सकता है, और इधर ए बी यू बी नहीं दिया है, ट्वेल्व ए दिया है, सिक्स बी दिया है। तो बहुत बच्चों को अक्सर कंफ्यूजन होता है। देखिए मेरे पास यहाँ पर ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं ले सकते हैं, लेकिन जब प्रैक्टिस करवाएंगे तो उस समय ज़्यादा एग्जाम्पल लेंगे। यहाँ पर आप खुद से ही यहाँ पर एग्जाम्पल आपको ले रहे हैं तो कई बार वो कांस्टेंट लिखने में दिक्कत हो रहा है, आप समझ रहे होंगे। आपको बस पहचानना कैसे है कि सर कौन वाला ऐसा होगा कि जिसमें कि ए, ए बी का होल स्क्वायर होगा और कौन सा ऐसा होगा जिसको कि डायरेक्ट ऐसे कॉमन लेके निकाल देना है। आप तीन तरह के सवाल आप देखें, एक सवाल तो सीधा क्या करना है, डायरेक्ट ए के साथ है वो वैल्यू। कब कौन सा सवाल देखें आप ऐसा, इसमें आपने देखा कि डायरेक्ट सर ए के साथ है वो ए का वैल्यू पाँच, बी के साथ है बी का वैल्यू थ्री और सी के साथ सी का वैल्यू टू। इसमें डायरेक्ट देखें। एक सवाल ऐसा भी आया जिसमें कि अभी जो देख रहे हैं वो ऐसा है कि सर आप डायरेक्ट वैल्यू नहीं लिख रहे हैं, आप इसमें डायरेक्ट वैल्यू नहीं लिख रहे हैं, ए के साथ सिक्स होना चाहिए था और आपका नियम कहाँ गया, आप हमेशा बदल रहे हैं, नहीं बदल रहे हैं। यहां पर जब होल स्क्वायर में फोर टू ए का होल स्क्वायर है, थ्री बी का होल स्क्वायर है, तो यहां पर पहले टू ए के साथ यानी टू ए गुने लिखेंगे और वो भी तब जब टू को बाहर निकाल लेंगे। तो टू ए के साथ में क्या था, थ्री, ऐसा एडजस्ट कर देगा। कितना को लग रहा है सर टू ए के साथ रहेगा ही कुछ नहीं, तब एकदम रहेगा, कुछ नहीं रहेगा तो वन लिखेंगे। सर यहाँ टू ए अंदर में कॉमन नहीं होगा तब रहना ही है, रहेगा ही, ठीक है। आप टू ए के साथ थ्री और थ्री बी के साथ वन और ऐसे लिखिए। तो दो सवाल, पहला सवाल जो फोकस करवा रहे हैं वो ये है कि एक में डायरेक्ट वैल्यू लिख दीजिए। कब डायरेक्ट वैल्यू, तब डायरेक्ट वैल्यू जब यहां पर A square B square C square, A और बी और सी के साथ में कुछ नहीं है। क्लियर हुआ बात? तो कुछ नहीं है तो जो एक टू निकालने के बाद जो ए के साथ होगा वही वैल्यू होगा, इस पर तो फोकस ही नहीं करना है थर्टी एट पर। दूसरा तरह का सवाल आपको बताया गया बाबू, क्या दूसरा तरह का सवाल बताया गया? दूसरा तरह का सवाल बताया गया कि अगर, किधर गया लास्ट वाला, अगर आपको यहां पर फोर ए स्क्वायर है, नाइन बी स्क्वायर है, तो इसको टू ए और थ्री बी में लिखिए।
यानी कि आपको जब टू ए और थ्री, यहाँ पर ए का स्क्वायर रहता और प्लस बी का स्क्वायर रहता तो सीधा हम ए के साथ टू निकालने के बाद जो एक के साथ होता वो वैल्यू हो जाता। लेकिन सर यहाँ पर किसका स्क्वायर है? टू ए का, और इसके यहाँ पर किसका स्क्वायर है? टू बी का। तो ऐसे केस में डायरेक्ट ए के साथ वाला वैल्यू नहीं होगा, यहाँ पर टू ए के साथ वाला वैल्यू होगा, और इसको लिखना है टू, दो भाग में तोड़ के, ऐसा तोड़ना है कि सिक्स ए हो जाए और उसमें कौन कॉमन रहे, मतलब कौन वहाँ रहे, टू ए रहे, तब जो टू ए मिलेगा वही टू ए के साथ वैल्यू हो जाएगा थ्री, और थ्री भी मिलेगा उसके साथ हो जाएगा वन। क्लियर है बात? ये दूसरा टाइप का। तीसरा टाइप का जो कि लेटेस्ट क्वेश्चन है जो अब पूछता है वो है ये वाला टाइप। इसमें आपको देखना है, इसमें आपको देखना है ये वाला टाइप्स, ये वाला टाइप। इसमें आपको देखना है कि सर यहाँ ए का स्क्वायर है, यहाँ टू बी का स्क्वायर है, तो इसको क्या लिख देंगे, लिखेंगे ऐसे क्या, root B root two into B का स्क्वायर लिखेंगे क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है ए और बी, जबकि किसी वाले में भी ए बी इस तरह से नहीं रहना, रहता, या तो टू ए दिया हुआ रहता या तो सिक्स बी दिया हुआ रहता, ऐसे रहता। यहाँ जैसे ही ए बी साथ में दे दे, अरे ए वाला ई वेरिएबल साथ में दे दे, इसका मतलब उसको एकदम ऑथेंटिक देखना है ऐसे तोड़ के, समझे वैल्यू? अभी बेसिकली तीन तरह के क्वेश्चन देखे, एक जिसमें कि यहाँ पर कुछ नहीं लगा रहेगा तो टू निकालने के बाद जो बचेगा वही उसका वैल्यू। पहला तरीक, पहला क्वेश्चन था ये वाला बाबू कि जिसके साथ में कुछ नहीं लगा हुआ है, फोर थ्री टू कुछ भी नहीं लगा हुआ है, तो जो इसके साथ है वही वैल्यू। दूसरा क्वेश्चन, मतलब तीन क्वेश्चन है बस, तीनों को ध्यान दीजिए, आगे बढ़ेंगे हम फिर, ठीक है। दूसरा वैल्यू, <laughs> दूसरा तरह का कि जिसमें कि यहाँ पर फोर ए स्क्वायर और नाइन बी स्क्वायर है, यानी कि ऐसा वैल्यू दिया हुआ है जिसका होल स्क्वायर लिख देंगे, और इधर में ए अलग और बी अलग नंबर के साथ में, और तीस, तो फिर ऐसे करेंगे। और तीसरा क्वेश्चन था, आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर ऐसे हो ए स्क्वायर लेकिन यहाँ टू बी स्क्वायर जिसका वर्गमूल मतलब ऐसे रूट में हो जाएगा, ऐसे लिखना पड़ जाए तो ऐसे नहीं लिखेंगे, और आगे देख लेंगे कि क्या ए और बी साथ में है, यस ए और बी साथ में है, तो इसको एकदम ओरिजिनल रूप से, ऑथेंटिक रूप से होल स्क्वायर में ला के आपको बनाना पड़ेगा। I hope कि तीन क्वेश्चन एकदम आपको क्लियर हुए होंगे। और ये है एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन 2018, 2019, 2020 के सीएचएसएल और सीएचएसएल और सीजीएल के एग्जामों में ये सब कई बार अलग-अलग फॉर्मेट में करके पूछा हुआ है। यानी कि 2017 से पहले 18 17 तक सवाल यही सब दोनों पूछता था। कौन कौन बाबू? ये वाला सवाल कि जिसमें कि कांस्टेंट ऐसे निकालना था, डायरेक्ट आंसर बताना था, ये सवाल पूछता था। या फिर पूछता था बाबू ये वाला सवाल जिसमें कि कोएफिशिएंट ये ऐसे लगा हुआ रहता था four A square nine B square, ठीक है। तो I hope कि क्लियर हुआ होगा। एक और थ्योरी इसमें समझिए, बा, बाकी सब बन जाएगा, जहाँ भी रहेगा इस तरह का क्वेश्चन आप बना लीजिएगा। एक फॉर्मूला है जो कि बहुत ज्यादा पूछता है, ये भी ध्यान दीजिएगा। फॉर्मूला नहीं, एक थ्योरी है एक तरह से कहिए, इसको ऑब्जर्व करके रखना है आपको। ए के पावर फोर प्लस A square B square plus B के पावर फोर इतना बराबर दिया हुआ है, मान लीजिए कि थर्टी नाइन, ठीक है, और A square minus A square plus A B plus B square बराबर थर्टीन दिया हुआ है, ऐसे दिया हुआ है। और आपसे पूछता है कि भाई बताइए कि A square plus B square क्या होगा, A square plus B square क्या होगा, ये सवाल पूछता है, या कुछ भी वगैरह वगैरह पूछते रहता है बहुत सारा, कई बार वैल्यू भी पूछ देगा, तो हम देखते हैं क्या करना है। जब भी इस तरह का सवाल दे तो आपको सबसे पहले फोकस करना है इस बात पर कि ये जो टर्म आपको दिखाया गया अभी, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus A B into अगर A square plus B square minus A B करेंगे तो ये एक नंबर देता है गुना होकर और एक एक्सप्रेशन देता है जो कि इस तरह से होगा, plus A square B square. ये याद कर लेना है आपको। आप कहीं ये ना सोचिएगा कि ए बी ए बी तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर बीच में माइनस ना होना चाहिए था सर, नहीं, आपको ये वाला फॉर्मूला नहीं है, ए माइनस बी और ए प्लस बी, ये वाला फॉर्मूला नहीं है बाबू, ये अलग है, ये इसका वैल्यू होता है ए स्क्वायर माइनस क्या बी स्क्वायर। आपको जब यहां पर पूछा है तो ये बस रटना है कि प्लस वाला तीनों और ए स्क्वायर बी स्क्वायर ये वाला केवल किसमें, माइनस में। तो ऐसे केस में जो ये वैल्यू आएगा ए फोर बी फोर और ए स्क्वायर बी स्क्वायर आएगा। क्लियर है क्यों आता है, इसका जवाब और रेगुलर क्लास जो चलता है उसमें आप देखते होंगे। जिन बच्चों को इन तमाम चीज़ों को और डिटेल से और एग्जाम्पल चाहिए तो क्लास में करेंगे। वो यहाँ एक ही चीज़ को बार बार रिपीट करने से वीडियो भाई बहुत बच्चे वो बच्चे देख रहे होते हैं जो बच्चे जिनका पहले पढ़ा हुआ है, तो उनके लिए मैं एक बार दो बार बताता हूं ताकि उसमें से जो बच्चे पकड़ने वाले हैं पकड़ लेंगे, नहीं तो आपको रेगुलर पढ़ना चाहिए, वो भी ऑफलाइन, वो भी कहीं भी किसी भी टीचर के पास, किसी भी शिक्षक के पास आप पढ़ लीजिए, एक बार ऑफलाइन जरूर पढ़िए बैठ के, उसके बाद किसी से पढ़िए, ऑनलाइन रिवीजन के तौर पर आप कर सकते हैं। और आप सोचते हैं घर बैठे कर लेंगे तो थोड़ा प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, जिनका बेसिक लेवल बहुत अच्छा है वही इसके पढ़े, नहीं तो क्या करें, आपको जरूर ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहिए कहीं भी। ये कैसे आता है वो मैं बताने नहीं जा रहा हूं, आप समझिए बात को, आप केवल इतना समझिए कि ऐसे होता है तो ऐसे होता है। एक चीज और आपको बताए थे पिछले क्लास में कि अगर एक्स प्लस वाई बराबर दिया हुआ है थर्टीन और एक्स माइनस वाई बराबर दिया हुआ है, या फिर इतना बराबर दिया हुआ है फिफ्टीन और इतना बराबर दिया हुआ है फाइव, तो एक्स बराबर कैसे निकालते हैं? एक्स बराबर निकालते हैं दोनों को जोड़ के दूसरे भाग, और वाई बराबर कैसे निकालेंगे, यानी कि जो बाद वाला होगा यानी छोटा वाला होगा उसको कैसे निकालेंगे, दोनों को घटा के दूसरे भाग। देखो जो प्लस वाला है, प्लस वाला दोनों, तो प्लस वाला इसमें जो प्लस माइनस ये वाला प्लस वाला यानी बड़ा वाला एक्स है और छोटा वाला वाई का है सर, क्योंकि वाई को घटा रहे हैं एक्स में से तो पॉजिटिव मिल रहा है, यानी कि यही वाला बड़ा है एक्स और छोटा कौन है वाई। क्यों? क्योंकि एक्स में से वाई घटा रहे हैं तो पॉजिटिव मिल रहा है, तो छोटा होगा वाई तभी ना, बड़ा में से छोटा घटाने पर पॉजिटिव मिलता है, तो ऐसे निकालना ये समझते हैं सब लोग। आप लोग I hope कि क्लियर हो रहा होगा। कभी भी बोलता है कि भाई ए प्लस बी बराबर दिया हुआ है थर्टी, थर्टी सेवन और ए माइनस बी बराबर दिया हुआ है थर्टीन। तो भैया देखो ए बराबर कितना, तो दोनों को जोड़ के दूसरे भाग, दोनों को जोड़ेंगे तो मिल जाएगा पचास, फिफ्टी बटा टू यानी ट्वेंटी फाइव। अरे क्लियर है? और दोनों को घटा के दूसरे भाग अगर बी निकालना है तो क्या करेंगे, घटा दीजिए या फिर ट्वेंटी फाइव रख दीजिए यहां पर और निकल जाएगा, या फिर घटा के निकालिए तो घटाइएगा तो कितना होगा ट्वेंटी फोर अपॉन टू कितना हो जाएगा ट्वेल्व। आप समझ गए, ए, ए और बी का अलग अलग मान निकालना होगा या एक्स प्लस वाई का अलग अलग मान निकालना होगा तो ऐसे निकाल देंगे, बशर्ते कि समथिंग क्या होना चाहिए, समथिंग और ये प्लस में और वही दोनों किस में होने चाहिए, माइनस में। अगर ऐसा होता है तब कुछ ऐसा है जो कि प्लस में और कुछ ऐसा है कि माइनस में, वही हो वही टर्म हो तो निकालेंगे। I hope कि क्लियर हुआ होगा ये बात। मैं आगे बढ़ता हूं। तो यहां पर क्या करता है, अगर दे देता है A square plus B square plus A B बराबर दिया हुआ है अगर मान लीजिए सेवन और ए के पावर फोर प्लस बी के पावर फोर, आपको समझ में आना चाहिए यहां पर ये चीज पहले कि ए के पावर फोर या फिर A square plus B square plus A B बराबर होना चाहिए ए के पावर फोर प्लस बी के power four plus A square B square, और नीचे में आ जाना चाहिए कितना, A square plus B square plus A B, सही है, minus A B, minus A B यहाँ पे प्लस वाला लिया है तो माइनस वाला, या माइनस वाला पूछता तो यहां पर होता प्लस वाला। क्लियर हो गया होगा मामला। अगर आपको बताऊं कि A plus B A square B square plus A B बराबर दे रहा है, यहां पर दिया हुआ है मान लीजिए कि पंद्रह और A square plus B square minus A B बराबर दिया हुआ है थ्री, तो आप क्या बता सकते हो कि ए के पावर फोर प्लस बी के power four plus A square B square क्या होगा? कोई भी बता देगा, पंद्रह तिया पैंतालीस। अरे क्लियर है कि नहीं? कोई भी बता देगा क्या? अरे दोनों का गुणनफल ही तो होता है। कोई भी ये बता सकते हैं कि ये हो जाएगा फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव। ये ये आपको याद रखना है, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव ऐसे हो जाएगा। या फिर यही दे देता फोर्टी फाइव और ये दे देता फिफ्टीन, तो ये तीन निकल जाता क्योंकि इससे भागा दे देते उसमें। अरे क्लियर है क्या? तो आपको मुझे लगता है क्लियर है बात ये। अगर आपसे कोई भी कहे, कहे कि ए के पावर फोर प्लस बी के पावर, अच्छा डिटेल मतलब हूबहू क्वेश्चन रहेगा, बस आपको याद रखना है केवल एग्जाम में। याद रखिए नम ये एक क्वेश्चन एकदम तय है, इस पे एक सवाल तय है और ये पूछते रहता है, अभी बहुत ट्रेंड में चल रहा है, बहुत पूछ रहा है। देखिए जी बहुत सारे क्वेश्चन को एकदम जो बहुत ज्यादा पूछ रहा है उसको पहले क्लियर कर लीजिए आप, फिर बाकी जो इतना क्लियर कर लीजिएगा तो जो भी छोटा छोटा क्वेश्चन पूछेगा वो जरूर आपको क्लियर होगा, ये तो तय बात है। अब देखो इतना बराबर दिया हुआ है, मान लो कि फिफ्टी सिक्स है, ठीक है। और A square plus B square minus A B बराबर दिया हुआ है सेवन, तो जाहिर सी बात है कि A square plus B square plus A B कितना हो जाएगा? जाहिर सी बात है कि सबके दिमाग में झन झन या फटाक से आंसर आया होगा, ओहो यही सात से भगा देंगे, सात आठ छप्पन, आठ हो गया। मुझे लगता है कि देखकर बन रहा होगा और समझ में आ रहा होगा, लेकिन सवाल पूछने पूछता है इस पे बहुत सारा, बहुत तरह के सवाल पूछता है। मैं इसको दिखा रहा हूँ, देखो ये सवाल था दिया हुआ और पूछ रहा था ऐसा ऐसा पूछ रहा था। अब सबसे पहले क्या सोचेंगे कि ये बराबर तेरह दिया हुआ है, इतना इतना दिया हुआ है, तो माइनस वाला तो निकल ही जाएगा हमको। ये ऐसे क्वेश्चन है ना, तो आप जानते हो कैसे लिखो, A square plus B square पहले लिखो और फिर आप लिखिए कितना, प्लस ए बी, इतना तो दिया हुआ था तेरह। कभी भी कुछ भी एक्स्ट्रा अलग पूछे तो, और फिर निकालिए ये दो दूसरा हीरो को, A square plus B square और माइनस ए बी को। कैसे निकलेगा सर? ये उनचालीस दिया हुआ है, ये थर्टीन है, तो थर्टीन थ्री या थर्टी नाइन है, तो ये लिखिएगा थ्री, ये दोनों को गुना करके आना चाहिए ना उनचालीस। अरे ए स्क्वायर ए स्क्वायर को गुना करके ए फोर वाला आना चाहिए ना, तो उनचालीस। अब आपको निकालना था ये दोनों, A square plus B square. आप गौर से देखिएगा बाबू, तो यहाँ पर A square plus B square, ये भी A square plus B square, और ये देखिए तो आपको दिख रहा होगा कि ए ए बी और ए बी। अरे क्लियर है? यानी कि अगर आपको ए स्क्वायर बी स्क्वायर निकालना है बाबू, A square plus B square निकालना है, तो ऐसे केस में दोनों को जोड़ के दूसरे भाग, तेरह तीन सोलह पद बटा टू आठ। क्लियर है बात? और अगर आपको ए बी निकालना होता तो बस झटपट तेरह गुने माइनस तीन और बटा टू यानी कि फाइव, तो आठ पांच तेरह हो जाता और आठ में से पांच गया तीन हो जाता। I hope कि ये बात क्लियर हुआ होगा। जब भी को, कोई भी सवाल ऐसे पूछेगा इसमें क्या कर सकता है, ज्यादा से ज्यादा यहां रूट करने डाल सकता है, बात तो यही रहेगा। आ एकदम क्वेश्चन एकदम डिटो यही रहेगा, लेकिन आपको बस तैयार रहना है इसके लिए कि ऐसे देता है तो ऐसे होगा। कई बार आपको ये ये आप समझ पा रहे होंगे, इसको ढंग से अगर दो तीन एग्जाम्पल आप देखे हैं समझ पाए होंगे तो अच्छी बात है। मैं अगला लेके चलता हूं। अगला देखिए क्या देता है, कई बार फॉर्मूला इस पर देता है। पिछले क्लास में एक फॉर्मूला बताया गया था कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C इतना बराबर होता है A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. इस पर बहुत पूछता है सवाल, ये याद है सबको? ये सबको अगर फॉर्मूला याद है तो इस पे बहुत सारा सवाल पूछने वाला है। इसके इस पर एक नहीं दो, एक, एक से दो वीडियो बनेगा अकेला अकेला, मतलब केवल इस फॉर्मूले पर जो जो पूछता है सो दो वीडियो, ठीक है। दो वीडियो में इस पर सारा क्वेश्चन जितना पूछा हुआ है सब बता देंगे, जितना पूछता है वो सब बता देंगे। लेकिन आज पहले हम इसके इस पर नहीं, आज याद दिला दिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कभी अलग से वीडियो में या अगले ही वीडियो में इसको हम बताएंगे, ठीक है। देखिए जी फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला पांच ही है। अब उस पर सवाल करना है, इसको सवाल करना है तो सवाल कैसे करेगा, सवाल उसी को घुमा फिरा के घुमा फिरा के पूछेगा।
और ऐसा पूछेगा खास करके जिसमें कि आपको पता न लगे, लेकिन पता लगेगा क्योंकि आपको उसको इतने ही बार बनाए ही होंगे कि आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। और याद रहे जितना मैं बता रहा हूँ उस सबका प्रैक्टिस करूँगा। तो आपको जैसे ऐसे जानना, देखो यूट्यूब का सबसे बेहतर चीज़ क्या है कि एक ही जो चीज़ अपलोड हो गया वो आप बार बार देख सकते हो अगर है रह गया तो। दूसरा नेगेटिव क्या है कि आप देख के ही सोचते हो कि हमारा क्लियर हो गया है, गलत। आप जब तक उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पाते हो तब तक वो आपका नहीं था, वो वही यूट्यूबर जो टीचर आपको पढ़ाए हैं उन्हीं उन्हीं का था। तो आपको कई बार चीज़ों को जानना है, उसको बहुत प्रैक्टिस करना है। मतलब जित आपको क्या लगता है ना, आप कितने बच्चे आज का आदत क्या हो गया, अरे भुला गए तो चलना एक बार फिर से वीडियो देख लेते हैं, देख लो वीडियो, लेकिन उस पर कई बार सवाल बनाइए, फिर देख के वीडियो देख के आपको लगने लगता है अच्छा अच्छा हो गया क्लियर। नहीं होता है क्लियर, क्लियर तब होता है जब आप इंप्लीमेंट करते हैं। सो प्लीज़ ध्यान दीजिए, आज के सभी युवा जो लोग पढ़ते हैं वो लोग सबसे पहले जब जितना पढ़िए उसको इंप्लीमेंट कीजिए, यही आपका मंत्र होगा सक्सेस पाने का, ठीक है। आइए देखते हैं। तो अब आपको एक और है जो कि फॉर्मूला बताया गया था, A A plus B plus C के होल स्क्वायर, यहीं पर चलते हैं। पहला फॉर्मूला शायद था यही, इस पर बात नहीं किए थे हम, तो आज बात कर लेते हैं और भी छोटे छोटे चीज डिस्कस करते चलेंगे। A plus B plus C के होल स्क्वायर बराबर होगा A square plus B square plus C square और plus two A B plus two B C plus two C A, ठीक है। अब देखो ये कलाकारी क्या करता है, ये तो हो गया भैया एक फॉर्मूला जिसको बोले थे कि भैया पांच फॉर्मूला है उसमें से एक फॉर्मूला ये था, है ना। अब इस फॉर्मूले पे क्या क्या बदलाव करेगा आपको ध्यान देना है। आपको ध्यान देना है कि भाई अगर मान लो कि कहीं भी, क्योंकि जब देगा नहीं ये अपने रंग में तो पहचान में ही नहीं आएगा। अगर मान लो इसी का देखो क्या है, अगर माइनस सी रहता तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको सब जगह बदल जाएगा statement, A square plus B square plus C square, और जहां जहां माइन सी है वहां वहां माइनस हो जाएगा। फॉर्मूला वही है लेकिन इस पर बनाए जाएंगे बहुत सारे फॉर्मूले, है ना, तो माइनस हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पर प्लस टू ए भी होगा और plus sorry minus two B C और माइनस टू सी ए होगा कि नहीं। उसी तरह से अगर दो दो माइनस में होता तो आप समझदार होंगे, A minus B minus C इसी पर चेंज कर जाएगा, A square plus B square plus C square और minus minus A B two A B minus minus plus हो जाएगा two B C two A B होगा प्लस टू बी सी होगा, क्योंकि इसमें बी और सी दोनों माइनस में था तो प्लस हो जाएगा, आप समझदार हैं, और माइनस टू सी ए, ठीक है, ए सी या सी ए, इसी तरह से बदलते रहता है। अब ये सवाल जिसको मन होगा बताने का तो क्या करेगा, पूछेगा, देखिए कैसे पूछेगा। कहता है कि भाई बताओ A square plus B square plus C square बराबर two A B plus two two B C minus two C A minus two C A, ठीक है, माइनस टू सी ए ऐसे देता है और पूछता है आपसे कि भाई बताइए कि बताइए कि ए प्लस सी बटा बी बराबर कितना, देखिए, वैसे तो आपको पिछले क्लास में एक मूल मंत्र दिया गया था। क्या मंत्र था? मंत्र ये था कि आप एक काम कीजिए कि कुछ भी अगर ऐसा देता है तो या तो वैल्यू सेटिस्फाई करवाइए, जो कि हर क्वेश्चन में जरूरी नहीं है। वैल्यू सेटिस्फाई वहां करवाना है जहां पर आपको कुछ रत्ती भर भी दिखे नहीं, पता नहीं लगे। आपको ये दिख रहा होगा कि ए प्लस ये होल स्क्वायर होल स्क्वायर वाला है और two A B two B C two C A whole square के फॉर्मूले में आता है, किसके? A plus B plus C के होल स्क्वायर में। इसको जैसे ही आप सोचिएगा कि इधर ले आए तो ये A square plus B square plus C square minus two A B minus two B, two B C और प्लस टू सी ए होगा। ठीक है, यहां पर कुछ मैं गलत लिख रखा हूं, यहां पर आप कीजिएगा माइनस में, इसको कीजिएगा, इसको रहने दीजिए, इसको कीजिएगा क्या है, मैं यहाँ पर ले रखा, लिख रखा था ए और सी माइनस बी ना, तो ठीक है। यहाँ पर आपको एक लगा दीजिए माइनस में, यहाँ पर लगाइए माइनस में, कुछ एडजस्ट करके दिया हुआ रहेगा, minus two A B plus two B C है ना, और प्लस टू सी ए है, तो जाहिर सी बात है कि माइनस टू बी सी, एक मिनट, ये सबको इधर लाए तो क्या रिजल्ट मिला, यहां पर कितना मिला, ये जीरो मिला, ये जीरो मिला क्या, और जब जीरो मिला तो देखिएगा किसमें माइनस माइनस है, ये वाला टर्म में, यहां माइनस है और यहां माइनस है, जहां पर कौन कॉमन है दोनों में, बी कॉमन है। इसका मतलब कि A minus B plus C का होल स्क्वायर, सही है, ये A plus A minus B plus C का होल स्क्वायर है। क्या समझ में आया, ये मैं डायरेक्ट लिख दिया सो क्या समझ में आया कि जहां बी कॉमन था उसके चलते ही माइनस था, जहां माइनस था वहां कौन था, बी था। इसका मतलब बी ही चोर है, बी ही माइनस होगा, क्योंकि होल स्क्वायर का फॉर्मूला तो बहुत सारा होता है, ये ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन जहां सी था देखो यहां पे, तो यहां पर जहां जहां सी था वहां क्या हुआ, माइनस हुआ। इसमें दो दो माइनस में हो गए तो ठीक है, दो दो माइनस में हो गए तो अलग बात है कि आ, भाई दोनों जहां था वहां प्लस हुआ, लेकिन जनरली बात यही है कि अगर कोई एक माइनस में होता, कोई एक माइनस में यहां पर भी होता, मान लो जैसे बी का, बी का माइनस में लेते हैं यहाँ पे, अगर बी माइनस ले ले तो A minus B plus C का होल स्क्वायर होता, और ऐसे केस में A square plus B square plus C square, B minus में है तो minus two B two A B minus two A B minus two B C होता, और प्लस होता कौन, टू सी ए। इसका मतलब कि बी जो जिसमें दोनों में माइनस था वो इसलिए माइनस में आ पाया क्योंकि दोनों में क्या था, बी था, बी में माइनस था। इसीलिए जब भी ऐसा क्वेश्चन देता है तो आपको समझ जाना है कि अच्छा ये सभी जो ऐसे दे रखे हैं इसको लाऊंगा तो जो माइनस में आएगा वो दोनों में कौन कॉमन होगा, अब दोनों जो, जो माइनस में आएगा उसमें कॉमन टर्म कौन है, उसमें कॉमन है बी, इसीलिए लिखूंगा A minus B plus C का होल स्क्वायर बराबर जीरो, और रिजल्ट होगा A minus B plus C बराबर हो जाएगा जीरो, और ए प्लस सी बटा बी बराबर हो जाएगा क्या, ए प्लस सी बराबर होगा बी, और ए प्लस सी अगर बराबर हो जाए बी के तो यहाँ पर लिख देंगे आप बी बटा बी, चूंकि ए प्लस सी किसके बराबर है, बी के, तो बी बटा बी बराबर वन हो जाएगा। तो ये बेसिक जो फॉर्मूला है उस पर है ये भाई, बेसिक फॉर्मूला पर है ये। और अगर बेसिक फॉर्मूला आपको क्लियर है तो मुझे लगता है कि ये बात बिल्कुल क्लियर होगा आपको, मुझे लगता है क्लियर हुआ। तो अगला बता दीजिए। और कभी भी ऐसे देगा तो जानते ही इतना बार रिपीट करेगा कि आपको दिमाग में रह जाएगा कि ओहो आ, ए प्लस बी बटा ए प्लस सी बटा बी रहेगा तो कट पीट के आ जाएगा कितना, वन। ये आपको ध्यान देना है। दूसरा बात, आपको एक फॉर्मूला है कि थ्री ए, फॉर्मूला नहीं ऐसे ही दिया हुआ है, टू बी बराबर दिया हुआ है, आ, three A plus two B बराबर दिया हुआ है सेवन, और B plus B plus three C बराबर दे रखा है एट, और आपसे पूछता है A plus B plus C. ऐसे आजकल बहुत बहुत बार सवाल दिया, तीन तीन स्टेटमेंट, चार चार स्टेटमेंट लिख के। ये चीज सीखिए कि कभी भी A plus B plus C यहां पर पूछा या कुछ ऐसा पूछ दे जो कि आपको समझ में नहीं आते रहे तो उसको जोड़कर या घटाकर देखिए। जैसे ही आप जोड़कर देखिएगा तो यहाँ आठ सात पंद्रह आ गया, ये जोड़कर देखिएगा तो थ्री बी दिख रहा होगा और प्लस थ्री सी और प्लस थ्री ए है। क्या ऐसे दिख रहा है आपको? आप जैसी जोड़िएगा तो ये इधर आठ सात पंद्रह हो गया, इधर जोड़ के ऐसा आएगा जिसमें कि A plus B plus C लाने में आप सफल हो जाएंगे। A plus B plus C कैसे आएगा, कॉमन लेकर, तो three into A plus B plus C. देखो जी, इनिशियली फेज में ये जो सीखना है वो लगता है वहां पर कि बहुत आसान है, लेकिन जब आपको ये सवाल पूछता है उस समय इंप्लीमेंट करना ये दर्शाता है कि आपने कितना सीखा है नहीं, ये दर्शाता है कि आप कितना प्रैक्टिस किए हैं सीखकर। चूंकि आपको अक्सर लगता होगा कि यार समझ में तो आ रहा है लेकिन बन नहीं रहा है। अभी सीजीएल मेंस के बहुत सारे पेपर लोग देकर आए, पूछिएगा उनसे, उनको आता सब था, बना नहीं पाए कुछ। SSC Cgl का भी, अ, मेंस का पेपर था दो दिन पहले, पूछा सब। देखो 2018 से टीसीएस जब से पूछ ले रही है एग्जाम, वही पूछ रही है जो पूछी है शुरू, पहला पेपर में जो पूछा उसी को पूछ रहा है, थोड़ा मोड़ा क्वेश्चन इधर उधर चेंज करके, लेकिन बच्चों का आउटपुट नहीं है। क्यों? क्योंकि वो क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, केवल पढ़ रहे हैं, केवल पढ़ रहे हैं जो टीचर पढ़ा रहा है। अपने से प्रैक्टिस का स्तर बहुत कम गया उनका। तो केवल प्रैक्टिस कीजिए बाबू, अगर प्रैक्टिस करते हैं तो देखो ये प्रैक्टिस का ही नतीजा है कि आप एग्जाम में जल्दी सोच पाओगे, समझ पाओगे कि वो क्वेश्चन ऐसे वाला है। नहीं तो आपको बताया हुआ टीचर चिल्ला चिल्ला के बताए होंगे लेकिन आपसे नहीं बनेगा। इसलिए प्रैक्टिस पर फोकस कीजिए, उठाइए कलम बनाइए क्वेश्चन।
प्रैक्टिस के जितना पढ़ते हैं, किसी भी टीचर का यूट्यूब देखते हैं, जितना प्रश्न देख लिए उसको ढक ढक के यूट्यूब में क्वेश्चन अगर दिए हैं टीचर और उसको ढक के अपने से बनाइए, उसको पॉज कीजिए, बनाया हुआ नहीं, जो क्वेश्चन देते हैं सर वो, और उसके बाद अपने से बनाइए, बनावा बनाए जो देख लिए ना वीडियो जो समझ में आ गया पूरा, उसको फिर से अपने से आंसर ला के देखिए। लेकिन आ, नहीं देखते हैं आप, अगर ऐसा करते हैं तो यहाँ भी बनेगा और एग्जाम ही बनेगा, लेकिन अगर ऐसा नहीं करते हैं तो यहाँ तो लगेगा कि बन जाएगा सब, लेकिन एग्जाम में नहीं बनेगा, चूंकि एग्जाम में थोड़ा सा प्रेशर हुआ, थोड़ा सा टेंस हुए कि आपका मामला खत्म, आपका जो एक्स्ट्रा एक्टिविटी है गायब हो जाता है। वो कब साथ साथ रहता है आपका, जब खूब प्रैक्टिस किए हुए रहते हैं। तो आज हम लोग दो तीन चीज़ को सीखें। एक ये वाला टाइप्स था, एक आप एक प्रैक्टिस कर लेते हैं इस पर। देखो ऐसे होता है, थ्री ए, अब मान लो कि सेवन ए दिया हुआ है, प्लस टू बी दिया हुआ है और प्लस थ्री सी दिया हुआ है और बराबर नाइनटीन है, ठीक है ना। और A plus A minus A minus four B minus three C बराबर थ्री दिया हुआ है, ठीक है, थ्री दिया हुआ है। तो आपको बताना है कि भाई क्या होगा, A plus B plus C बराबर, A plus B plus C बराबर क्या होगा। तो आप समझिए बात को। अब आपको आपको बताएंगे जोड़कर, आप भी क्या कर रहे होंगे, जोड़कर देख रहे होंगे, लेकिन जोड़कर देखेंगे तो कितना हो जाएगा, eight A minus minus two B minus zero बराबर सोलह। अब प्लस कर रहे होंगे तो बाईस, नहीं हो रहा है, तब नहीं हो रहा तो क्या रुक जाएंगे? अरे थोड़ा सा अपना रीजनिंग लगाइए, घटा के देखिए शायद आ जाए, और आपको घटाने आता होगा, अगर घटा के देखेंगे तो काम बन जाएगा। घटा के देखिएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा प्लस। अब जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, ये सिक्स ए, क्या हो जाएगा, चार दो छः बी और प्लस छः सी, क्या आ गया जोड़ने पर? अरे जोड़ेंगे तो कितने, ये घटा रहे थे ना हम, अरे घटा रहे थे तो यहाँ साइन चेंज हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, यानी कि A plus B plus C बराबर कितना हो जाएगा, सोलह बटा छः। पता है जी एग्जाम में कभी कभी प्रेशर में लड़कन छः से छः काट देता है और एक ले आता, एक ले आता, बहुत दुख है। प्रेशर में आप संतुलित नहीं होते, प्रेशर में सोच कुछ रहे होते हैं, कर कुछ रहे होते हैं। अब यहां ऐसे काट रहे हैं, पिछल का क्वेश्चन आपसे ना बना है, वही सोच रहे हैं काट, अरे ये क्यों ना आ रहा है, क्योंकि पिछला क्वेश्चन जो दिक्कत किया है ना, आपको झकझोर के रख दिया है ना, वो अगल का तक असर करेगा और एकरे तक ना दो क्वेश्चन और तक असर करेगा। इसीलिए क्या कीजिए बाबू, या तो धरिए, इतना प्रैक्टिस कीजिए क्वेश्चन का कि जिसको पकड़े रगड़ दीजिए आप, उस पर हावी हो जाइए, नहीं तो देखिए कि महाबली खलबली है, खली है, छोड़िए आगे बढ़िए, नहीं तो सत्यानाश कर देगा एक खली, बाकी लड़े के लायक ताकत नहीं छोड़ेगा आप में, इतना निचोड़ देगा आपको। सो प्लीज इन तमाम बातों को ध्यान दीजिए, मेरे भाव समझिए मैं कहना क्या चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ कि कितना आप पढ़ लीजिए यूट्यूब से, कहीं से भी, मैं सपोर्ट करता हूँ कि आप पढ़िए बिल्कुल। आज यूट्यूब है तो आप पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छा बात है, दूर दराज के बच्चे पढ़ रहे हैं, बहुत फायदे हैं इससे। लेकिन एग्जाम में परफॉर्म करने के लिए आपको आना पड़ेगा कॉपी कलम पे। जितना ज़्यादा आप रगड़िएगा का-, कागज़ पे कलम से, उतना ज़्यादा आपका मेहनत होगा। आज देखिएगा बहुत बच्चा, बहुत जानने वाले बच्चों का रिजल्ट नहीं हो रहा है, बहुत प्रैक्टिस वाला का रिजल्ट धड़ाधड़ हो रहा है। सो, मुझे लगता है कि तमाम बातें आज का समझ में आया होगा और आज वीडियो को ज़्यादा नहीं रखते हैं, इतना ही रखते हैं। और, अ, सभी लोग जितने एग्जाम में की तैयारी कर रहे हैं, कॉपी कलम पे तैयारी करें, बहुत ज़्यादा फोकस करें कि प्रैक्टिस करें, बैठ के पढ़ें, स-, अ, एकदम जितना पढ़ते हैं उसको कई बार प्रैक्टिस करें, यकीन मानिए ठीक होगा। धन्यवाद। और ये हम लोग ये चौथा वीडियो दिए हुए थे, आगे पीछे तीन वीडियो और हैं, अ, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आपको, अ, चैनल पे प्लेलिस्ट बना हुआ है उसमें भी आपको मिल जाएगा। अ, एनटीपीसी का चल रहा है और कई, अ, हमेशा से एवरीडे वीडियो मैं सोच रहा हूँ कि डालूं और सारा ADVANCE MATHS का जो भी फार्मूले से संबंधित है या कुछ कुछ क्वेश्चन पूछता है हर वीडियो में मैं डालूं। पहले एडवांस को टारगेट कर रहा हूँ, फिर जनरल Maths का कुछ कुछ क्वेश्चनों को लेकर हर, हर टॉपिक से इंपॉर्टेंट सवालों को लेकर आपकी मदद करने का प्रयास करूंगा। लेकिन फिर ध्यान दीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। कैसे प्रैक्टिस कीजिए? देख देख के बार बार नहीं, आप ही एक वीडियो को व्यू बढ़ा रहे हैं सर, आपका वीडियो तो नहीं व्यू बढ़ा है, दस बार देखे, नहीं, हमको व्यू नहीं चाहिए, हमको चाहिए रिजल्ट। और रिजल्ट तब होगा जब आप का-, कागज कलम पे प्रैक्टिस करोगे। ठीक है, धन्यवाद।